कहानी खत्म कहानी खत्म कहानी खत्म।
नहीं वाह है वाह है।
तीन गो
पटना से गंगा नदी में हादसे का दिल दहला देने वाला Video सामने आया है, जिसमें पति पत्नी और दो बच्चे नहाने के दौरान गंगा नदी में समा गए। घाट से तीन चार युवक उन्हें बचाने के लिए नदी में कूदे, लेकिन बहाव इतना तेज था कि उनके पास वो लोग पहुंच नहीं पाए। वो चलाते रहे, बचाओ बचाओ, प्लीज बचाओ। थोड़ी देर बाद उनकी आवाज आना बंद हो गई। आंखों के सामने नदी की धारा में वो बह गए। घाट पर खड़े कुछ लोग इस हादसे का Video बना लिया। सभी की तलाश अभी जारी है, लेकिन आसपास कोई नहीं मिला। पहले आप इस पूरे Video को देखिए।
तो खोल दही ना रे।
कोई है?
रे।
बैठ गेलै।
नहीं बैठले नहीं ले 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 धारा घुमा देलकै देखी। धारा पर संघर्ष किया, धारा घुमा दिया। धारा पर संघर्ष किया, धारा घुमा दिया। वही एगो है, एगो है जे वो डूब रहले जे एकरा आगे।
हाँ एगो निकल गेलै। वो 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 वह डूब गेलै। फिर आ फिर चल गेलै।
एगो आउ है आगे लगा है।
आय तेरी ले आदमी नहीं तैरे चल गेलै।
छोड़ नहीं रहले। कहानी खत्म, कहानी खत्म, कहानी खत्म।
नहीं वाह है वाह है।
तीन
तीन गो एलै।
तीन गो कहानी खत्म। अभी बच्चल है।
कोई तैरे
अरे नहीं बा।
अब कोई है नहीं है।
यह हादसा बाढ़ थाना क्षेत्र के उमानाथ मंदिर घाट पर हुआ। बुधवार की सुबह परिवार श्राद्ध करने आया था। इसी दौरान सभी नदी में नहाने लगे। पैर फिसलने से वो गहराई में चले गए। इसके बाद उन्हें बचाने के लिए चीख पुकार मच गई। आनन फानन में लोगों ने इसकी सूचना बाढ़ थाने को दी, लेकिन सूचना पाकर जब तक पुलिस पहुंचती तब तक उन लोग नदी में समा गए थे। पुलिस स्थानीय गोताखोर के मदद से उन लोगों को तलाशने की कोशिश में जुटी हुई है। सभी की पहचान शेखपुरा के बरबिग्घा निवासी मुकेश कुमार 48 वर्षीय, पत्नी आभा देवी 32 वर्ष, बेटी सपना कुमारी 15 वर्ष और बेटा चंदन कुमार 13 वर्ष के रूप में हुई है। इस मामले को लेकर जब बाढ़ थाना प्रभारी से बातचीत किया गया तो उन्होंने बताया कि शव को निकालने का प्रयास अभी जारी है। इन दिनों गंगा नदी का बहाव काफी तेजी से बढ़ रहा है। लोगों को काफी सावधानी बरतने की जरूरत है। गंगा की तेज धारा को देखते हुए लोग काफी दहशत में थे। आनन फानन में लोग बाढ़ थाने पुलिस को फोन किया और मौके पर जब तक वो लोग पहुंचे तब तक वो गंगा की धारा में समा गए थे। पीड़ितों को तलाशने के लिए गोताखोर और नाविकों की मदद ली जा रही है। हालांकि गंगा के तेज बहाव होने से डूबे लोगों की अब तक कोई पता नहीं चल पाया है। उनके जो परिजन हैं उनका रो रो कर बुरा हाल हुआ है। स्थानीय प्रशासन और जो लोग हैं वो का तलाश के लिए जुटे हुए हैं। ये लोग श्राद्ध कार्यक्रम के लिए पहुंचे हुए थे और ये लोग जैसे ही नदी में नहाने के लिए घुसे वैसे ही इनका पैर स्लिप हो गया और गंगा की तेज धारा में ये चारों लोग समा गए। इसके बाद मौके पर चीख पुकार मच गई। आनन फानन में पुलिस पहुंची, लेकिन अभी तक उनकी तलाश नहीं हो पाई है। फिलहाल पुलिस उन लोगों की तलाश में जुटी हुई है। Bureau report, live Bihar.
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।